नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक और शानदार video में। थोड़े दिन पहले मैंने दोस्तों एक video डाला था कि SBI अकाउंट में कितना interest मिलता है और किस किस तारीख को वो interest हमारे अकाउंट में क्रेडिट होता है। तो दोस्तों उस video पे मुझे बहुत ज़्यादा सपोर्ट किया आपने, बहुत ज़्यादा प्यार दिया, तो उसके लिए मैं दिल से आपको thank you बोलता हूँ। अब दोस्तों मेरे पास एक सवाल आया है, तो हमारी एक ऑडियंस ने एक सवाल पूछा है कि भाई अगर हमारे saving account में एक lakh रुपए है तो एक महीने में कितना interest मिलेगा। तो दोस्तों चलिए आज मैं आपको बताता हूँ कि कितना interest मिलेगा और मतलब सालाना कितना interest बैठता है और मंथली वो interest कितना बैठेगा। तो इस video पे मैं आपको वो बताने वाला हूँ। तो इसके लिए हमें एक पेपर चार्ट पर मैं बताऊंगा और उसके लिए हम चलते हैं अपने पेपर चार्ट पर। तो दोस्तों video अच्छा लगे तो like कर देना और चैनल पर नए आए हो तो उसे Subscribe कर लेना। तो चलिए अब बता देता हूँ मैं आपको कि कितना interest हमें मिलेगा।
तो दोस्तों उनका कमेंट आया था और उन्होंने हमसे पूछा था कि 1 lakh अगर saving account में हमारे जमा है तो हमें कितना interest मिलेगा एक महीने का। तो दोस्तों वैसे तो बैंक हमें सालाना interest देता है और तीन तीन महीने में क्वार्टरली में वो हमारे अकाउंट में क्रेडिट करता है। तो दोस्तों अब मैं आपको बताता हूँ कि कैसे वो मतलब interest एक महीने का कितना interest जो है बैंक हमें देगा। तो दोस्तों उसके लिए एक फार्मूला होता है, तो आप उस फार्मूले की मदद से बहुत आसानी से ये निकाल सकते हैं कैलकुलेशन। तो दोस्तों उसका फार्मूला हमारे सामने देखिए ये है, प्रिंसिपल, प्रिंसिपल अमाउंट, ये प्रिंसिपल अमाउंट हो गया हमारा एक into annual interest, annual interest rate हो गया। तो देखिए प्रिंसिपल अमाउंट को गुणा करना है एनुअल interest rate से, और दोस्तों उसके बाद हमें जो है डिवाइड करना है, इसे डिवाइड करना है ट्वेल्व मंथ्स, जो कि ट्वेल्व मंथ्स होते हैं, और गुणा सौ करना है। तो दोस्तों ये फार्मूला है बहुत ही सिंपल सा, तो इस फार्मूले की मदद से हम interest निकाल लेते हैं। अब दोस्तों मान लीजिए interest, interest rate है हमारा SBI का 2.7%। देखिए interest rate हो गया 2.7% सालाना, ईयरली है ये, ठीक है दोस्तों। अब ये 2.7 interest, 2.7% तो interest rate हो गया हमारा। अब दोस्तों हमें क्या करना होगा, सबसे पहले प्रिंसिपल अमाउंट हमारा कितना था, 1 lakh रुपए। तो दोस्तों 1 lakh को हम 2.7% से गुणा कर देंगे, तो 2.7% से हम इसकी गुणा कर देंगे तो परसेंट निकाल लेंगे इसकी। तो फ्रेंड्स अभी हम देखिए 1 lakh गुणा 2.7%, इसको जो है परसेंट हम गुणा करके देखते हैं इसकी। तो दोस्तों यहाँ से देखिए ये 1 lakh रुपए हमने डाल दिया गुणा 2.7, और परसेंट का ऑप्शन नहीं है इसमें, तो इसको हम जो है इतना आ जाएगा दो लाख सत्तर हज़ार, भाग कर देंगे सौ से। तो दोस्तों सौ से भाग करेंगे तो हमारा आ जाएगा सत्ताईस सौ रुपये। दोस्तों ये सत्ताईस सौ रुपये जो है हमारा जो है सालाना इंटरेस्ट आ गया, मतलब कि पूरा ईयरली का इंटरेस्ट आ गया सत्ताईस सौ रुपये। अब दोस्तों हमें सत्ताईस सौ रुपये भाग ट्वेल्व मंथ्स करना होगा, तो ट्वेल्व मंथ्स कर देंगे हम इसको, तो डिवाइड बाई बारह। अब इसको यहाँ से हमने डिवाइड बाई बारह कर दिया तो दोस्तों वन मंथ्स का जो है हमारा इंटरेस्ट आ गया, वन मंथ्स का इंटरेस्ट ये हमारा आ गया दो सौ पच्चीस रुपये। तो दोस्तों आपको जो है एक lakh रुपए अगर आपका saving account में जमा है तो आपको महीने का दो सौ पच्चीस रुपये बैठता है आपका इंटरेस्ट, और साल का बैठता है सत्ताईस सौ रुपये। तो दोस्तों ये हमारे को क्वार्टरली मिलता है, तो सत्ताईस सौ का जो है तीन तीन महीने का जो भी बैठेगा वो हमें हमारे अकाउंट में क्रेडिट हो जाएगा। तो एक महीने में हमारे को दो सौ पच्चीस रुपये का इंटरेस्ट मिलेगा एक lakh रुपए पर। तो दोस्तों ये सिंपल सी कैलकुलेशन थी। तो उम्मीद करता हूँ आपको video अच्छा लगा होगा। video अच्छा लगे तो लाइक कर देना और चैनल पर नए आए हो तो उसे सब्सक्राइब कर लेना। मिलते हैं अगले video में। Till then keep watching. Thank you and bye bye.